वो तो इतना साड़िस्ट है कि मिस्ट कॉल दी करके फोन स्विच्ट आफ कर लीता है यार वो देख वा गई शाल बदल गई मुस्कुराट बदल गई हैस्टाल भी बदल गया और लिपस्टिक भी बदल गई हाँ सच सच बता वही है ना जो बाइक पे तेरा पीछा करता रहता है क्या दिखता है यार वो तो बहुत अच्छा बटा लिया तूने तो मैंने नहीं उसने मझे बटा लिया हां तो अच्छा ही है ना अब फूचर प्लान क्या है आज फर्स टाइम उसके साथ बैक पर जा रहे हैं बहुत समल कर बटना चाहिए बैक पर रोड पर स्पीड ब्रेकर्स होते हैं टर्निंग्स होते हैं, आउटकर्स होते हैं, रोड पर गड़े भी होते हैं, कंट्रोल नहीं हुआ तो, तो फिर क्या करोगी, हाँ यार, ये चार बार बाइक पे गई थी, और हर बार वही हुआ, चुप करो यार, हमें बहुत कंट्रूल करना चाहिए, लड़के बहुत करना पड़ता है, जब तक गलती नहीं हो जाती, तब तक हमें पता ही नहीं चलता है की गलती हो गई है, ये आगे तेरी लिए लेकिन अगर बॉइफ्रेंट के साथ बाहर जा रही है, तो कॉले जाने के क्या ज़रूरत थी, लड़कियों को बॉइफ्रेंट और लोगों को स अभी, अभी कहां लेकर जा रहे हो मुझे, अभी मैं तुमसे ही पूछ रही हूँ, अभी बोलो ना अभी, अभी, अभी स्टाप, अभी रोको गें, अभी नहीं तो मैं खूछ जाओंगी, रोको अभी, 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 ये क्या है अभी, कहां ले आये मुझे, मा, तुम्हारी बहु आ गई, वन्नन, मेरी मा, सुशीला जी, तुमसे वाधा किया था ना मा, कि सबसे पहले तुमसे ही मिलवाऊंगा, लो आगई, मेरी मा को गुजरे पांच साल हो गए, मैं घर पे बैटके मा का इंतसार कर रहा था, लेकिन मा का एक्सिडेंट हो गया, और वो हमेशा के लिए मुझसे दूर हो गई, मम्ता की छाया से दूर हुए, पांच साल हो गए, मा से जिद करता था, मा मुझे दुनिया की सारी चीज़ चाहिए, मेरी मा मुझे छोड़के जा चुकी है, मुझे इस बात का विश्वास आज भी नहीं है, आज भी जब मैं सोया रहता हूँ, तो लगता है जैसे वो मुझे जगाएगी, अक्सर डाइनिंग टेबल पे आके कहता हूँ, मा मुझे बहुत भूख लगी है, और मा नहीं होती, वो घर पे कितनी भी देर से आये, लेकिन आते ही किचन में चली जाती थी, जब तक मा हमारे साथ होती है, हमें मा की एहमियत पता नहीं चलती, किसी की एहमियत किसी के जाने के बाद पता चलती है, फिर हम चाह के भी कभी मिल नहीं पाते, फिर हम कुछ भी करी कोई डाटने वाला नहीं होता, मा की कमी बहुत खलती है मुझे, मा मुझे क्यों छोड़के चली की, सब कुछ होने के बावजूद भी ऐसा लगता है, कुछ नहीं मेरे पास, जब भी तुम्हारे पास आता हूं, रुला के भेजती हो, अच्छा मा बताओ ना, कैसी लगी वंदना, असल में पैरेंट्स को हमसे कितनी उमीदे होती है, डॉक्टर बनाने के लिए, इंजिनियर बनाने के लिए, ये सेट, वो सेट, सब लाकर देते हैं बिचारे, हमें कुछ भी करके उनके सपनों को पूरा करना चाहिए, और, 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 थोड़ा और क्लूज आ सकता हूँ क्या, आखिर हमारे माबाप हमें बनाने के लिए कितनी मेहनत करते हैं, इतना सब कुछ करने के बाद भी हमारी गलतियों को माफ करके हमें अपनी छतर छाया में रखते हैं, ये सब हमें कभी भी भूलना नहीं चाहिए, और, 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 और थोड़ा पास आया जा सकता है क्या, असल में पैरेंट्स जीते ही हमारे लिए हैं, हम लोग ही उनकी दुनिया और वो हमारी दुनिया होते हैं, हमें भी अपने पेरेंट्स के लिए कुछ करना चाहिए और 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 तुम्हारी गोद में सिर्र रखे सो सकता हूँ क्या अब मज़ें अब मज़ेंगा इतनी तूर लेके आया तो भी यहां पर आगया यह क्या वाई डिस्टर्बेंस है ही नहीं सौ किलो मेटर दूर भी पहुंच गया थैंक्स थैंक्स फॉर सर्प्राइज विजिट गॉड ब्लेस यू यार चलो अब देख क्या रहियो अब चलो य हेलो अंकल अभी का दोस्त बात कर रहा हूँ अभी वह room में नहीं है शायद वह किसी पेटा अभी की girlfriend hospital में एड़मिट है जरा चल्दी उसे फोन देना प्लीज होस्पिटल में अभी को देखा है क्या नई अभी तरी गर्फ्रेंड हॉस्पिटल में पापाईज उनलाइन अगर कुछ नहीं हुआ है तो हॉस्पिटल में एडमिट क्यो है तू टेंशन मतले हम सब हॉस्पिटल में ही है तू जल्दी से आजा अंकल को इतना परेशान मैंने कभी नहीं देखा सम्थिंग इस रॉंग चंदू सुन एअपोर्ट के लिए कैब बुकर हाँ ओके क्या हुआ उपन हो रहा यार टिक मिला क्या उपन हो रहा यार चल्दी करना यार चंदू कैब पर क्या हुआ हाँ एक मिनिट क्या अबश्या यार जुट वास्या यार यार जुट फास्ट यार तो अपना द्याना यार नधिंग तो और यहार थांक यू अबश्या अबश्या यार जल्दी चलो ना हाँ हाँ है अलो अर्जुन अर्जुन वंदना को कुछ हुआ है यार तो अजेंटली हॉस्पिटल जाना यार प्लीज यार थैंक्स यार फ्लाइट पकड़नी है यार कितनी बार बोलू थोड़ा जल्दी करो ना यार आप चलाइए साहब आप चलाइए ना मैं बैटनाओ पीछे आकर भाई ऐसी बात नहीं है सॉरी वो गल्फिंट को लेके थोड़ा टेंशन में हूँ यार प्लीज अनस्टेंड यार अच्छा लेकर परिशानों साब अब देखो मेरी ड्राइवी स्वार देखों मेरी ड्राइवी ड्राइवी मुल्फिं अबरफिंट नेग्हा डाइवे लेक्स अब्रौ मिर्यांगत ग्राइवीταν नीग प्लेखेए पर में ट्रौाइवे डिजिजिटल ताइम नाउ कनी शेखेए न यह प्रमाइन्स में फुरुकर तो लंगुकर तो पीछ्ट करेंग। वित्व विदीड्यू वर्वाइबद, क्यों जा साथ, प्लीज। और प्रिसी प्लीज। सरी शेत्स एंडूपलीब, तक त्लिodर मुने अवझे टॉम्राहिवाग। उंडूर विज। मुद्पर मंधूरे नवरी एक दम राइट टाइम पर यार बैट टाइम कैसे सर बैट टाइम नहीं तो फ्र क्या है यह आज से तस साल पहले जान लेलेवा नाम के सुपर इट फिल्म बनाई थी मनें तब तक से अज्छा अज तक मेरी सारी फिल्म सुपर फ्लॉब गई है अलो आप जान ले लुगा की डारेक्टर है ना ये कहके कि मेरी जान ले लेते हैं अच्छा तो फिर वो छे साल पहले कौन सी फिल्म आई थी सर बंद कर दूँगा बड़ी अच्छी चली थी सर प्रदूसर ने फोन करके बोला तेरा अंथ कर दूँगा तो मुझे जाके अंडवान में चुपना पड़ा था तो फिर वो पांच साल पहले नटराजा बनाई थी अरे वो भी डूप गई फिर वो तीन साल पहले मूड हुआ तो चुम्मा दूँगा उसका क्या हो अरे बहुतो रिलीजी ने हो पाई भाई अरे सर आप अंथ कर दूँगा कि राइकर है ना देखा याद दिलाकर जान खा रहा है मेरी देखा आपने सर कुछ भी हो आप सेलीब्रीटी हो सर अरे काय के सेलीब्रीटी कि मतलब अगर में खड़े रहें के ऐसे मूहन इकाल के अगर लेने का मतलब अच्छ कल तो नहीं सेल्फिल लेने मालों को बाना ही जाता दोंट वरी साल पर्सों ही मैंने कच्छी फिल्म की स्क्रिप्ट लिखी है मैनी गारंटी है की फिल्म हिट होगी सार ए misog child ए मीधम म्यें सब्धाड़ करatus एक कैंसलेशन एनस् Έक कैंसलेशन सिर्ण आष्ण सरो एक कैंसलेशन सिर्ण फिर्ण थे जढ़ियो ऐबsmारी इंटिक्ट सेज़े भाव म में ज रहा हमेब दो करने ऊड़े सら यहागे फिर्रे एकांड करें I can't wait till tomorrow Raja, please come here What happened, our lover called Sir, actually, it's my hand And it's in the hospital And my flight also missed, sir I don't understand what to do Sir, I'm going to go to Hyderabad Sir, I can give you a flight kit But on one condition Tell me, sir You won't hear me your whole love story Sir, I'll hear you What the whole love story What did you eat, what did you drink And I'll tell you until the last day I'll tell you, sir Sir, we have two tickets In which we are going to go How will the girl come here, sir? Tell me I'll give you the ticket Canceled by this girl I'll give you the ticket Because, brother Chawalpuri stories Panipuri stories A couple of stories I'll give you the top director Flop director Now it'll be a fresh love story Bye And hi Thank you so much Raja I am Raj Where did you go to college? Tell me Where did you go to college? I was going to college How will you go to college? What will you go to college? What will you go to college? Tell me to the next scene Tell me to the next scene Yes Yes Where did you go to college? How will you go to college? High Principal High Principal High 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 Raja High As of all I am trying to stay the track and trolley Off this scene And the camera will come from between you kum exists And the alcohol will come from you Next scene Semh Siha If you struggle and for thezione If you've opened anything, then I need to hear 노래 Alright Oh Ok If you're leaving not as soon I won't be getting ready Inside प्रिंसिपल पीछी के दरवजी से भागे है जहां मैं जा रहा हूं वही आ रही है चलोटो अकर साइड नहीं दिया ना तो गाली चला दूगा साइड दिये जमाना हो गया अब चलो जाओ भी कहां जाओ मैं और क्यों जाओं आप लोग समास सुधारक की तरह संघर्श कर रही है और फिर मुझमें भी तो सोचिल रिस्पॉंसबिलिटी है मैं भी आप लोग के साथ हूं धी दीजे मुझे प्रिंसिपल ओओ प्रिंसिपल लुट्प अगरी पर यह सामने अब वैसे आपको नहीं उनका प्रिंसिपल हो ओ जरा इस से पकड़ेंगे आप एक मिट सो प्रिंसिपल हाई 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 इस लड़की के बारे में गुगल करके कौन बताएगा मुझे इससे बूछूँँगा तो किसी पॉलिटीशियन के बारे में बताएगा नए डिलेट इसका तो वाटसब पर कोई स्टेटस ही नहीं है पता नहीं कहां होगा शायद दुनिया ना छोड़ दिया हो डिलेट अरजुन हूँ मैं स्टुडेंट लीडर नेक्स्ट है मेले हूँ मैं प्रोटोकॉल के बिना मुझे यहां ऐसे फोन से क्यों बुलाया हां बोलो क्या हुआ है अर्जुन मुझे प्यार हो गया यार अभी मैं पहले ही बता रहा हूं तो किता भी किड़ा यह सब कुछ तेरे से होने वाला नहीं है यह जो तेरी कमिट्मेंट है ना भी वापस ले ले ऐसा बोलकर समझाओंगा तो भी समझेगा नहीं इसलिए कॉंग अच्छा अच्छ साल पहले की माधुरी की तरह और 20 साल पहले की श्रीदेवी जैसी है यार इतने फीचर वाली स्मार्ट पीस इस कॉलेज में एक ही है वो है स्पंदना बेटा तू इतना खुश्मत हो वो लड़की आसानी से नेपटने वाली के बार में मुझे बताना यार हाइट 5.4 वेट 54 और बता दू तू चौथे नंबर पे हैं हां मेरा नंबर है 4 मतलब मतलब अडोस वाला है पडोस वाला है बैच मेट है क्लास मेट है तू अकेला इंसा ने जो उसके पीछे पड़ा है वहसे तू मेरा दोस्त इसलिए मैंने चारी बताया तुझे खरशो यह बता वो तीन कौ नंबर दू स्पंदना का क्लास मेट है चटी क्लास से उसके साथ है तीसरा कोर्पूरेडर का जी नो बैया भाबी आ गई अंकल एक थाम्स अप तुम्हारे भाबी आ लब यू लाइफ में फर्स टाइम मैं किसी लड़की का बेट कर रहा था लड़की को पटाने के लिए किसी पार्क में किसी बस्टॉप पे जहां देखो वहां सब बेट क्यों करते रहते ये सब मुझे अब समझ में आ रहा है इस अ क्रेजी क्रेजी इस अ क्रेजी इस अ क्रेजी इसे दिल की बात बता के रहूंगा बाडी में कट्स वगरा दिख रहे है ना क्या बात कर रहे हो भाई एक दम इस्टील की जैसी बाडी एक दम इस्टील की तरह था मेरा पैर फश गड़े है और दोबारा स्टील फिट करा देंगे एक बटर मिल्क कैसे बात करूं कैसे बात करूं भाई मुझे एक चोकलेट देना मुझसे क्या बात करनी है भाई आप मुझे जानते हो क्या यार अर्जुन ये कैसा कॉम्पटिशन है यार घर के पास एक गास्ते में एक कॉलिज में अपनी होने वाली गर्फरेंड को नहीं लगता है गवर्णर को फॉलो कर रहा हूं इस ट्रैफिक जाम को अरजेंटली क्लियर करना हूं अर्जुन स्टुडेंट लीडर नेक्स्ट एमले मैं ही हूं तीरों के साथ मेरी मीटिंग अरेंज करता हूं तू अपनी रेटिंग बढ़ा अभी अभी तेरी पोजिशन ये है उनसे सेटलमेंट होने के बाद भी तुझे इस पोजिशन पर आना होगा समझा साथ माला कंड़े में तेल निकल गया क्यों भाई क्यों बलाया है अभी तक बिल्डिंग पूरी नीपनी और पेपर वाले को भी बुला लिया है अना एट के बात करते एक बात बता सब जगे तू रैली में जैसे पत्थर फेकते हैं वैसे पेपर फेकता है लेकिन बंदना क यहा ऐसे जाँकर देता है जिसे दिवी को आरती दीखा रहा हूँ क्या बंदना यह बंदना कौन है भाई अवे नाम जाने भीना तू पेपर डाल सकता है लेकिन प्यार कैसे कर सकता है अजह मारी बात स्वहार किसी फूल या दूध बेचने वालीको या मंदिर के बाहर ना का दर मचे जहां चलू देखे चुपे लिगालू जिस पे नजर में दालू जब ही में बॉलू सची ही बॉलू चाहू तो हंगामा मचानी चाहू तो होजो में दुरादू नेक्स कितनी डेस्ट है आपे सुना है तू सिक्स क्लास से लव कर रहा है सिक्स में लव कॉन करता है यह ना लव करनी की एज होती है ना स्टेज होती है लेकिन टैंथ क्लास में ट्राइ कर सकते है लेकिन तूने तो ट्रॉल्थ में उसे नहीं बताया इंजिनिरेंग रहा है छेट अपेश की ने के ओर लेकिन भी कि रही बताया और तो और फाइनलान यर में भी नहीं बता है इतने साल पीछे गूमने के बाद कभी तो अद पीछे बैठी ही क्या भाईDas बाता मुझे टू में इतना साल पीछ गूमने के बाद कभी तशे तो चॉकलेट देना नहीं तो फालतों पैसे क्यों वेस्ट करना नहीं बाई किसी न किसी दिन मैं उसको मना ही लूँगा अबे मैं भी तो तुझे आज मना ही रहूं ना कैसे ऐसे क्या रहे यह बेडिंग काली करवा कि अपुन को दमकाने के लिए बुलाए क्या यहां कोई दिखाई क्यों नहीं दे रहे बाई याप यहीं पे रहो हम उपर जाके मेटर ख़दम करके आते हैं अबाई सुन ग्राउंड फ्लोर पे तुम लग देखो टॉप फ्लोर पे अपुन मेटर देख्या था समझा गया लव यू अरे किसने बुलाया रे अप उनको मैंने भुलाया रे त्राने वाले को डराता है मैंने आपको बुलाया भाई आए ना बैट के बात करते हैं अबाई अपुन बैट के बात नहीं करता है अबाई अबाई क्या कर रहे हैं मारा मारे करेंगे ना लेकिन ले कॉमेडी करते हुए मारा मारी करेंगे अबा कॉमेड़ी हो या सेरियसली जब अपन फ्लोर पर उतरेगा ना था फिर फ्लोर कापेगा हिलेगा समझा क्या गाउन को हिलाने के लिए साउन चाहिए साउन प्रेक्षकों की फर्माईश पर एक बार फिर से अबा करें चाहूं तो होज मैं उड़ा दू फ्रिमेशी निगा आप कल ही बेबी जी से मिलके मैटर पोस्ट करता हूं कॉलेज कब चूटेगा एक बच्ची लगता है मुझे पहचाना नी वो उस दिन स्कूल के सामने प्रिंसिपल डाउन करके धरना दे रहा था ना वैसे तुम्हें कौन नहीं पहचानता तुम्हें तो सौ लोगों के बीच में भी लोग पहचान लेते हैं लेकिन तुम्हें नहीं पता होता है कि तुम्हें कौन देख रहा है और कौन नहीं देख रहा है मैं अभी आस पास ही रहता हूं तुम्हें कभी देखा जरूर होगा अगर मैं कहूं कि आपको देखा थो क्या चार दिन की फ्रेंड्शिप के बाद पांच भी देन आकर आई लव यू कहोगे तुम मुझे बहुत पसंदो और खुबसूरत भी हो अगर मैं तुम्हें पसंद हूं तो हमारे पेरेंट्स को मिला देते हैं और देट फिक्स करते हैं अगर मैं तुम्हें पसंदू तो एक बर पीछे पलटना वह तो जा रही है सच में पल्टेगी क्या नहीं पल्टी ले भाई चली गई तरी स्पंदना अब क्या करेगा हम त्यार करूंगा तेरी मुझे जरा उस तरफ चाना ऐख तैंक्यू अंकल उस तरफ आएंगे किस लिए मुझे उस लड़की से बात करनी है अरे इधर क्या बात करेगा कहीं पार्क में ले जाकर बात कर सेटिंग हो जाएगी तो सिधे घर ले जाओंगे न हमारे बारे में हमारे बारे में क्या सोचना था हमारे प्यार के बारे में मेरे बारे में क्या जानते हो जो मुझसे प्यार करते हो सब पता करने के बाद प्यार नहीं करते जब पता ना हो तब ही प्यार होता है हुआ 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 जोत बनकर तुम्हारी जिंदेगी में उजाला करने के लिए सोचा अर्नब गुस्वामी की तरहा नियूज और विशलेशन करने के लिए भी सोचा एक संसकारी आदमी की तरहा आदर संसकार करने के लिए भी सोचा एक सच्चे आशिक की तरहा आई लव यू बुलने के लिए सोचा हाँ पर तुमने बिल्कुल भी साथ नहीं दिया अब से तुम्हारे घर पर संस्कारी आशिक अरनव भी नहीं याएगा और मैं भी नहीं आऊँगा तुम्हारा पेपर वाला कल्यान? हाँ, कभी नहीं आऊँगा हाँ, हाँ, बन्दना हाँ बन्दना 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 हाँ अलो, अंटी, अंटी, अंटी साइड़ो, साइड़ो किसको बोला रहे अंटी? I'm 20 प्लस यह देख, नियूस पेपर में किसीने लव लेटर रख है पेपर में पैंपलेट्स आते रहते हैं, दीदी इन्हें पढ़ना नहीं चाहिए, फेख देना चाहिए ठीके ठीके, तेरे कॉलेज का टाइम हो रहा है अज भी चले गई आ, बोल सुधिर आभी, यह कैसी करेक्टर के बारे पता है ना? पता है, लेकिन भात क्या है? कुछ नहीं… मेरी गल्ल्फर्ंड स्वाती है तेरी गल्ल्फर्ंड स्वाती? लेकिन तेरी girlfriend तो तेरी girlfriend तो नीटू है ना हाँ ये तो last month की बात है उसका chapter अल्रेडी बंद हो चुका है उसके बारे में तू क्यों बात कर रहा है फोन पे बात क्यों कर रहा है तेटी तो रख फोन अरे स्वाती है ना यार स्वाती को कहीं पर ले जाना है और कोई privacy ही नहीं मिल लई है कहीं लेकर जाओं तो डर लगता है कि सामने से कोई आ गया तो कहीं पडोस वाले ने देख लिया तो ये सब टेंशन रहता है यार और अपने घर नहीं ले जा सकता है काफी सारे लोग है मैं स्वाती को लेकर तेरे घर पे रह सकता हूं क्या मुझे पता था तू ऐसा ही है ए अभी क्या बत कर रहा है यार एकदम साथ भी मेरे करेक्टर के बारे में पता है न तुझे बस थोड़ी से privacy चाहिए यार वैसे तो मेरे पापा भी घर पे नहीं है तो क्या मैं तुम्हें ज्वाइन कर सकता हूं अरे तेरे रहने से हमारी privacy को कोई disturb नहीं कर सकता है तू ज्वाइन कर सकता है ठीक है वैसे वो कब तक आएगी और लेडी आ गई है ये स्वाती नमस्ते यू करी ओन आजा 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 देखो स्वाती हम जवान हैं और इस उम्र में हमारे अंदर एक आग होती है इस वक्त अगर हम करीब आ गए तो ये आग और बढ़ जाएगी इसलिए हमें दूर ही रहना चाहिए और और थोड़ा पास आ सकते हैं आओं क्या पता है मन जो है ना वो काफी चंचल होता है और एक जगा नहीं ठीकता इसलिए मन को कंट्रोल में रखना चाहिए और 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 थोड़ा पास आ सकता हूँ क्या या और बहुत लोग दो मिनिट के प्लेजर के लिए अपनी लाइब बरबाद कर लेते हैं और हमें बेकार के दो मिनिट के लिए एक मिनिट भी वेस्ट नहीं करना चाहिए पता है और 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 तुम्हारे कंदे पर सिर्र रख सकता हूँ क्या अबी तु अचानक आ गया तुम्हें मैंने डिस्टॉप तो नहीं किया ना ऐसा कुछ नहीं है रे तुझे घर में और कोई काम नहीं है क्या क्या काम हो और और क्या जुगार लगाँ या मतलब जुगार लगाना ही पड़ेगा उट जा थैंक्स यार, थैंक्स फॉर योर कॉपरेशन ब्रो, भाई, अच्छा तु शूर है न, मैंने डिस्टरब तो नहीं किया, मज़े लिया न तुर अरे भाई, प्राविसी नाम के शब्द को तुस्से भला कोई समझ सकता है क्या, सच कह रहा है, ओके भाई, अब चलो यहां से, क्या फाइदा होगा, मैं शॉर्ट फिल्म बनाने से मना कर रहा था, अगर मैटर पहले बताया होता न, तो मैं ताला लगा कि बाहर चला जाता, यूज के लिए नाम की कोई चीज है ही नहीं, बस करेक्टर ही करेक्टर है, मुझे पता है, तू उपर से कुछ और है, लेकिन अगर से कुछ और ही, क्या यार अरजुन, सुबे से दो बार कॉल कर चुका हूँ, ड्रामा कर रहा है क्या, र्रामा में ही हूँ, रियसल चल रही है और वैसे तुझे ये कैसे पता चला, तुझे पता है, स्पंदना भी एईप, क्या बात कर रहा है, खालेज और अडिटोर इतनी सक्त हो के मत बोला करो, इत हार्ट्स, मैं स्टेज पर जा सकता हूँ, क्या, हर्जोन, स्टुडेंट लीडर, नेक्स टेमले मैं हूँ, पता है ना, जा जा किया, वंदना, I'm coming, क्या मेरे कलाकार, डायलॉग नहीं बोल रहा है, जा के नीचे प्रैक्टिस कर, बात नही वैसे हवा पानी बोलने के बजा है, पंच भूत बोलना था ना, पंच भूत, वैसे हमारा मेटर कहां तक पहुँचा, एक बार बोला तो समझ नहीं आ है, तुम गर्ल्स की यही प्राब्लम है, कुछ भी डिरेक्टली नहीं बोलती हो, अगर हम बोल दे तो भी बुरा लग मतलब प्यार करने के लिए दिल में फीलिंग सोनी चाहिए, ना, इनके डिस्पले तो होती नहीं है, न, लव और फ्रेंशिप होने के बाद ही पता चलता है कि उनके दिल में क्या है, लव में फ्रेंशिप होना ये सबसे बड़ा ब्रहम है, मैं ये सब नहीं बानता, तुम लव करने के लिए घर से मेकप कर क्या होगी और मैं अपने घर से रेडी हो क्या होगा किसी कॉफी शॉप या रेस्टरंट में मिलेंगे आपस मैं बात करते हुए एक घंटा या आधा घंटा बिताएंगे अरे असली फिलिंग तो वो है कि शादी के बाद जब तुम आईने के सामने खड़ी हो ना नाइटी पहन के सुवई-सुवई ब्रश कर रही होगी और मैं शॉट्स पहन के पेपर पढ़ रहा होगा तब जाके दिल की असली फिलिंग बाहर आएगी जब तुमारा मूट सही होगा तो मूरत तय कर लेंगे सुनिए यह मूट सही होगा तो मूरत तय करेंगे इसका मतलब क्या होता है जैसे करन के वाद यसे लाइट जलती है ना यह इतना समझाने के बाद भी नहीं मान रही है तो तु ड्रामा करके क्या कर लेगा भाई अब भी उसने कोई जवाब नहीं दिया तुझे अब क्या करेगा बता लव करूंगा हाँ तो चल स्पंधना कॉफी आरे हो दीदी यह तो चीटिंग है दीदी पता है लेकिन कॉफी ठंडी हो रही थी इसलिए दीदी प्लीज बैठो ना चोटा सा डाउट है जो तुम्हें ही क्लियरिफाइ करना होगा अरे ठीक है चल बता क्या डाउट है किसी से प्यार करने के लिए उसकी सुन्दरता देखनी चाहिए य डाईना देखना चाहिए प्लीज दीदी सीरिसली बताओ अब सुन्दरता क्या है आजने तो कल नहीं रहेगी अगर तुम सुन्दरता ही देखने जाओगी तो एश्वेरा-राइसे भी सुन्दर लड़किया है दुनिया में तो ब्यार करने के लिए और शादी करने के लिए सुन्दर ता सेकंडरी ऑप्शन है सेकंडरी भी नहीं सेंचुरी के बाद का ऑप्शन है थैंक यू पी ले येस वैसे ये सब तो क्यों पोच रही है एक्जाम सा रहे न दीदी इसे लिए हाँ हाँ ऐसा ही हो था बिल्कुल ऐसा ही इंटर्वल तक वो हमारे पीछे पीछे गूंगते हैं और इंटर्वल के बाद तो हमें ही उनके पीछे गूंगना पड़ता है इमेक्स क्या होगा किसको पता है एई ऐसा कुछ नहीं है कल उसने जो बेकार कॉंसेप्ट बताया था उसे गलत साबित करने की सोच रही थी मैं रोज पीछे गूंगता रहता है पतानी आज क्यों नहीं दिखाए दिया इडियेट इडियेट? आई डू इश्क अनली तुम से हां? कल वहां से तो भगा दिया लेकिन यहां मेरा इंतजार कर रही हो वैसे मेरे बारे में क्या सुचा? कल तुमने क्या कहा था? दिल माइनी नहीं रखता सुन्दरता ही इंपॉर्टेंट है ना? मतलब? यह खलत है दिल की फीलिंग्स इंपॉर्टेंट है यह दीदी ने बताया मेरी दीदी ने बताया, मेरी दादी ने बताया, मेरी चाची ने बताया, ये सब छोड़ो, दिल की असली फिलिंग शादी के बाद ही पता चलती है, जब तक हम लब में होते हैं, तब तक सब मेक अप होता है, जब वो निकलता है तब रिक अप होता है, लब के नाम पे फेक फ फीलिंग ये सब बेकार की बाते हैं इमेजिनेशन की जगे पे रियालेटी में हर रोज अपनी बीवी को नए फील के साथ प्यार करने वाला कोई है क्या अगर है दो तुम्हारा कॉंसेप करेक्ट है और मेरा प्रोपोजल कैंसल है क्या कुई मुझे इस बात का जवाब दो हाँ है कौन मेरे जीजू लोगों को अपने प्यार को अपने दिल में रखते होए तुमने देखा होगा पर मेरे जीजू ने सिर्फ दिल में ही नहीं उनके ट्रिपल बैडरूम वाले फ्लाट में मेरी दीदी के सौ से भी ज़्यादा वॉल पीपर्स रखे है जीजू के बारे में बोलके बड़ा इत्रार ही हो आखिर है कहां वो जहां पर भी हो भली वो आइफिल टावर के सामने हो या कोई आइटम गर्ल उनके सामने हो या नाइगरा फॉल्स देख रहे हो या फिर आगरा के ताजमेल के सामने ही क्यों नहों हर पल दीदी के बारे में ही सोचते हैं अभी कहां पर है सब नहाने के बाद सूरी को नमस्कार करते हैं पर मैं नहाने से पहले बीबी को नमस्कार करता हूँ क्योंकि सूरी का मतलब होता है सुख का उदय, लेकिन तुम तो मेरी धड़कन की उदय हो I love you, I love you मेरी जीजु के दिल में और घर के हर कमरे में मैं नहीं चाहता तहीं तुम टविल के नीचे आओ, क्योंकि तुम नीचे के लिए नहीं बनी हो जिन्दबाद के लिए बनी हो, तुम यहां मेरे दिल में रहती हो और हमेशा रहोगे I'm sorry, bloody towel 8 बच के 10 मिनट 20 सेकेंड तक घर के टाइनिंग टेबल पर होते हैं नीटनेस के नीट शेफ के ब्रैंड इंबेस्टर जैसे हैं मेरे जीजु 8 बच के 30 मिनट पर ड्राइविंग सीट पर होते हैं ठीक, 10 बच के 10 मिनट पर घर में कदम रखते हैं पंक्चुयलिटी पर तो जान छिड़कते हैं जीजु मेरे दीदी के हाथ की कॉफी के लिए मरते हैं मेरे जीजु के दिल में और घर के हर कमरे में सर्फ और सर्फ दीदी ही रहती है ये क्या है जी, आपने तो I love you बोल दिया लेकिन मेरे I love you बोलने तक रुकोगे नहीं क्या सारी, मुझे लगा फोटो है कैरेक्टर तो कमाल का है, इस जमाने में भी ऐसे लोग है इस आमेजिंग, ठीक है, एक काम करते हैं अपने जीजु का नंबर दो मुझे, फिर वो कुछी दिनों के बाद देख लड़की के साथ घूमते मिलेंगे Impossible, मेरी जीजु श्री राम चंदर जी के प्रेंट आउट है प्रेंट आउट है लेकिन पैन ड्राइब नहीं मुझे बस उनका नंबर दे दो कहानी और स्क्रीन प्लेक कैसे बनेगा वो मैं बताऊँगा ले लो, 9573369496 और तुम्हारा? वो क्या है कि हम कॉन्टैक्ट में रहेंगे तो अच्छा रहेगा न? अरे वाश्रम आ गई सर कोफी सरदेश कोफी यु बगला मारे है रहे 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 कोफी सर आपका नाम क्या है इतनी आसानी से क्यों बताऊं महेश नाम बता के बात करनी है तो कीज़े बना नहीं I'm busy हलो हलो महेश ये क्या महेश मैं बात कर रही थी और तुमने कॉल कार्ट दिया आप कॉन है जी अगर आप नाम नहीं बताएंगी तो बात कैसे होगी ऐसे चड़ क्यों रहे हो महेश यू हब चेंज़ अलोट हलो सर तू मिनट्स अगर तुमसे मेरी बात नहीं होती है तो मैं विलकुल पागल से होजाती हूं क्या तुम्हें पाता है मैं तुम्हें बहुत मिस्करती हूं अरे पर अरे मम्मी बुला रही है मैं बात में कॉल करती हूं हलो हाई बहेश हाई अब मैं तुमसे तुम्हारा नाम नहीं पूछूँगा कहान तुम्हें I'm not going to ask ओ रियाली महेश जब तक मैं खुद चलके तुम्हारे सामनी ना आजाओ मुझे मिलने के लिए फोर्स मत करना एक बात करो तुम्हारी बॉइस बहुत बसंद है बताओ ना अच्छा कुछ और बात करो ना और क्या हाल चाल है पहले की तरह ही हो ना तुम्ह कोई एक चैनल लगा ना दीदी जीचो आगे तुम्हारा कॉफी कॉंसेप्ट अपरे अगर कॉफी नहीं दूंगी तो कदम भी अंदर नहीं रखेंगे जब से शादी हुई या तब से कॉफी पीते हुए या अंदर जाते हैं अचानक क्या हो गया ऑफिस कहते ना काम का टेंशन होगा वो भी मुस्कुराते हुए आये ना टेंशन जादा होता है तो लोग मुस्कुराते हैं दीदी हुआ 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 है यह भाई हुआ है अरे भुप गिर जायेगा अरे उसमेसे अरे मर जायेगा नीचे अगर नहीं मौनेगा ना तो यह बटल फेक के मारनूगा ओ जने मन यह मेरी बात नहीं सुन रहा है तुम तरा दोस्टे पीछे जाओ ना वान चूव चलो इसके जान तो पजगी वैसे कोई सिम्टम दिखा क्या मेरे साथ तो ऐसा कुछ नहीं हुआ तुम्हारे बारे में नहीं तुम्हारे जीजू के बारे मैं पूछ रहा हूँ मेरी जीजू वैसे इंसान नहीं है वैसे एक बात बतो यह सुबह सुबह इतना एक्सपोज क्यों दियो हमारी जब शादी हो जाएगी ना उसके बाद ये योगा-वोगा नहीं चलेगा, ओके? हे, चलो घर जाओ, पिच्चर खत्म हो गई पता नहीं सुपर दुबार कब होगी हलो, हलो, ए? हलो, हलो, ए? अरे, क्या हुए तुझे, कब से देख रही हूँ, क्या कर रही है सुबह से, हाँ, वो, वो कॉलेज जल्दी जाना है तीदी, नई प्रोफेसर बहुत स्ट्रिक्ट है, अगर मैं लेट हो गई तो क्लास से बाहर निकाल देंगी, अरे, लगता है इसे कुछ हो गया है, प्यार होने पर, पूरी दुनिया हमें बिल्कुल नई सी लगती है, हमारे फ्रेंड्स, फैमिली, फेड आउट होते रहते हैं, कोई हमें बुलाता है, तब भी हमें लवर का नाम ही सुनाई देता है, खाना खाते हुए प्लेट में उसका ही नाम लिखने लगते हैं, आईने मे वन्दरा, what am I teaching, symptoms of love, what, sorry, get out, sorry, बाहर जो, मैंने कहाना बाहर जो, हेलो, वैसे क्या सोचा तुमने, तुम बस नाम के लड़की हो, तुम बस नाम के लड़की हो, तुमारे अंदर कोई फीलिंग ही नहीं है, अचा कोई सिम्टम लिखाई दिए, मेरी जीजु में ऐसा कुछ नहीं है, मैंने तुमारे बारे में पूछा, वैसे मैं पूरी तरह से यहीं पे हूँ, लेकिन माइन आउट अफ कबरेज है, अरे, सुबे की चाय मेरी ठंडी हो गई, रिमोंट को मैं फोन की तरह इस्तबाल कर रहा हूँ, खरे करने कुछ और जाता हूँ, लेकिन हो कुछ और ही जा रहा है, सच कह रहा हूँ, बंदना मैं पूरी तरह से तुमारे प्यार में दूब गया हूँ, इस मामले में मैं अपनी यंग जनेशन से यह कहना चाहता हूँ, कि अगर कोई तुम्हें लड़की पसंद आया और तुम्हें पीछे घूम और वो तुम्हें मना करते तो उस सद्मे से बाहर आना बहुत मुश्किल है, इसी रही है, अगर तुम्हें बोलने में शर्म आ रही है, तो यहां से थोड़ी दूर जाके I love you बोल दो, मैं समझ जाओंगा, अगर प्यार है तो एक बार पलट के देखो न, एक बार देख लो यार, बंदना, नहीं इंक्वाईरी में बैठी हुए, इंपलोई की तरह ब्लाइंक होकर सुनने और देखने के लिवा पलट कर नहीं देखीगी, अभी उसने देखा यार, भाई तू सच में ग्रेट है, कॉलिज की इतनी सुन्दर और संसकारी लड़की स्पंदना को भी पटा लिया तुने, आरे कौन है रहा, अर्जोन, स्टुडिन्ट लीडर, नेक्स्ते है मैं रहु हुँ मैं, येस मा म मही मा म मही हेलो हेई महीश आर यू वेटिंग फॉर माई कॉल सिर्फ कॉल का ही नहीं तुमसे मिलने का भी इंतजार कर रहा हूँ लेकिन मैं तुमसे नहीं मिल सकती है क्यों पूछोगे तो क्या बताओ मैं तुम्हें महीश इतने नौटी हुआ करते थे इतनी शरारते करते थे पहले जीन्स टीशिट में कितने अच्छे लगते थे तुम और आज देखो तो ये बैंट, शिर्ट, फॉल स्लीब वो भी टक इन करके ये फॉर्मल क्लोट्स में कैसे लगते हो तुम्हे पता है बावरा हो गया है क्या नाइस, नाइस टीशिट बावरा हो तुम्हे बावरा हो गया है कर दो दो तुम्हे बावरा हो तुम्हें क्लड को बावरा हो तुम्हें मही अजह कर दो मही सहर इसता कोन आया होगा आप आप जल्दी आ गए पेरे मेरे बीच में शॉपी के लिए अके लिए चले गए सुबह ओफिस जाते है और शाम को वापिस आते है आज अचाना क्या हो गए इने देखती हूँ फेशियल दीधी दीधी प्लेट्स बूख लग रहे है ये जिन्दगी कलरफूल हो गई है तुझे देखके मेरी जाँ मैं तुझे जीजू जीजू ये क्या है क्या हुआ अच्छा नहीं लग रहा है क्या ब्लू जीन्स रेट टीशिट ऐसा ही कॉम्बिनेशन कहा था उसने टीशिट अच्छी है पर जैसे आप खा रहें वो ठीक नहीं है वो दरसल ओफिस जाने की जल्दी में थोड़ा ये क्या किया आपने दो मिनिट रुख जाते मैं प्लेट लेके आ ही रही थी ना आई नौ सॉरी सॉरी जीजू आप में अचानक बतला हो कैसे टीशिट पहन रहे हो जीन्स पहन रहे हो ये सब सडनली क्यों सुनिए चाय या कॉफी चाय तुम्हारी दिदी और मेरी शादी को दो साल हो रहा है तकूच पुराना समान जो वो फेक रहे थी उसमें ये देखा मैंने फिर तुम्हारी दिदी को कहीं बोर तो नहीं कर रहा हूँ इसके बारे में पीस सोचा मैने किसी भी तरह शादी के पहले की उस मैजिक को recreate करने का सोचा मैने प्रामिस इसलिए ताम जाम सिर्फ तुम पे ही नहीं तुम्हारी दिदी पे तुम्हारी दिदी के इस घर के सारे फोटोस पे इस कलरफुल खिलोने पर हाथ रखे प्रोमिस कर रहा हूँ, यह सच है, चलता हूँ आप, जीजू, लगता है आप कुछ भूल रहे हैं नए, नए, कुछ भी भूल जाओ, लेकिन तुम्हारी दीदी को कभी नहीं भूलूँगा क्योंकि तुम्हारी दीदी, मेरे दिल में रहती है, चलता हूँ हेई, बड़ा सप्राइज, लाउड स्पिकर प्रे करता हूँ, आई लव यू बोल देना बात वो नहीं है, क्या कह रहे थे, मेरे जीजु एक हफ़ते में किसी दूसरी लड़की के सब घूमने लगेंगे, ऐसा कहा था ना क्यों, घूमते हुए दिखे क्या दिखने की बात छोड़ो, उर्टा पहले से ज़ादा, प्यार करने लगे है मेरी दीदी से बाहर कांड करने वाले मर्दक सर, अपनी बीवी से ज़ादा प्यार जाताते, वैसे तुम्हारे जीजु हैं कहां नहीं है, आफिस गए हुए हैं आफिस नहीं, पार्क, इंद्रा पार्क में गए हैं, किसी लड़की से मिलने के लिए इम्पॉसिबल विश्वास नहीं हो रहा, तो इंद्रा पाक में आजाओ, तुम्हारे जीजु की यहरकते दिखाऊंगा मेरी दीदी के बिना, पार्क तो क्या, पडोस में भी नहीं जाते हैं, लेकिन तुम्हें गलत प्रूफ करने के लिए मैं जरूर आऊंगी एपी जोर्नी, आइम वेटिंग यू बेबी लवर्सू, कॉम्रेट्स, तुम्हारे भॉस गल्फर्ण नहीं किया, वेस्ट है हलो, हाई, हाई महेश, कहाँ हो ऐसे, तुम कैसी दिखती हूँ, इस एक्साइट्मेंट और टेंचन में मरा जा रहा हूँ मैं और कितना टाइम लगाओगी मेरी आँखों के सामने आने में, सॉरी महेश, आज मैं नहीं आपाओगी यूर जोकिंग, राइट, बी सीरियस, यार, तुम आ गई हो, क्योंकि तुम्हारा लुक्स मेरे पीट पे लग रहे हैं, देखो, आई कन फिल इट, यार ओ महेश, मैं घर परी, मतलब तुम सच में नहीं आ रही हो, नहीं तुम से मिलने के लिए कलसे में कितना प्रिपेर हो पता है, लाइफ में फर्स टाइम मैंने पने चेश्ट भी सेव कर ली पता है, यू कांट टू दू इस, शिट, चै सरह सिब तुम्हें ही प्राइबलम होती है, हमें प्राइबलम नहीं होती है, शेह। तुम्हें पता है अपने बॉस को कितनी कहानिया सुना के लीव लेकर की मैं यहां पर आया हूँ और मेरी वाइफ तो टू मच है, सच कहूं तो मैं, मेरी ऐ कुछ हरकोतों की बज Iiren हटू रहा हूं और इसी वजह से वह भी पागलो कि रहरा हूं वील कर रहा हूं न तुमसे बीर के लिए कर रहा हूं और हवेलो हवेलो Ex Joseph one aकियो अ महेश बताओ तुम्हारी शादी हो गई नघ्र किया वो हुआ कि दरसल एक किम हुआ कर लेकdess लेकिन इसको भी काफी fallait पंदरे मिर्ट में शादी हुई थी पता है क्या कम से कम बंद रते हैं वो भी ठीक से नहीं पड़े मेरे लिए तो गुलाब जामून भी नहीं बचा चे चे वह असली शादी नहीं थी बहुत बेखा शादी थी पता नहीं मैंने स्रादी ही क्योंकि इस मेट्री मोनी के तो तुमारी डीडी के विना परोस में नहीं जाते हैं न देखो पार्क में गूम रहे हैं ये पेड हिल क्यों नहीं रहे है ओके बाई रुको रुको बटो बटो इस अड्मोस्फिया भी कोपरेट कर रहा है जब शादी शुदा मर्द फिसल सकते हैं तो हम तो फर्स टाइम लवर हैं ना वैसे तुमने इस बारे में क्या सोचा किस बारे में जो चीज जिस उम्रो में होनी चाहिए उसी उम्रो में अच्छी लगती है नहीं तो अगर हमारी लेट शादी हुई ना तो आधी रात को कोई प्रोग्राम देखते वक्त हमें एक घटिया से एड का नंबर नोट करना पड़ेगा जिसमें वो लोग ये सूचना देते हैं संतान प्राप्ति के लिए नीचे दिये हुए नंबर पे कॉल करें तुम्हें मेरी बास समझ आ रही है ना तुम जो देख रहे हो उतना ही समझ रहे हो तुम्हें मेरी एक्सपेक्टेशन पे खरा उतरना चाहिए ना तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारे एक्सपेक्टेशन पे खरा नहीं उतरूँगा कैसे सोच सकती हो तुम्हारे बारे में सोच सकती हो Okay, meet my expectation by tomorrow morning लड़कियों के expectation पे खरा उतरना मेरे जीजु को फसाने जितना easy नहीं है अगर लड़कियों के expectation पे खरा उतरना है तो किसी expert से मिलना पड़ेगा चंद्रा यहाँ कोई चंद्रा नाम का आदमी रहता है क्या मैं ही हो चंद्रा क्या काम है अरे यह क्या तेरी मूझ का है दाड़े का है तेरा इस्टाइल का है तुने अपना होलिया क्यों चेंज कर दिया अरे शादी हो गए मेरी शादी होने के बाद भागे बदलता है फेस बदलता है सब कुछ बदल जाता भईया अरे लेकिन तुम तो पाली हील में रहते थे ना अरे जब बैस्लर था तब पाली हील में रहता था शादी होने के बात दाना भी में आना पड़ गया इतना चीड क्यों रहा है भाई जिसकी शादी होती ना वो चेडता ही है हसना भूल जाता है वो बंदा फिर जबर्दस्ती हसता हो शाधी शुदा आगमी अरे नहीं नहीं हुआ अभी अरे क्या काम है तुझे क्यों है भाई जल्दी बता अंदर जाना है मुझे वो क्या है कि तु लड़कियों को पटाने में एक्सपर्ट है ना तो मुझे भी टिप्स चाहिए थी हो गया क्या सिर्फ अकेला तु भी बचाता यही सोचाता मैंने लेकिन तु भी लपेटे में आई क्या मामना थोड़ा सीरियस है यार लड़कियों के एक्सपेक्टेशन में खरा कैसे उतरू अबे तू है कौन लड़कियों के एक्सपेक्टिशन से खरा उतरने वाला? है कौन तू? पता है तुझे सारे बगान पाड़ों में स्टल कि होगे? क्योंकि उठीव की एक्सपेक्टिशन से खरे नहीं उत्रे तो तू गौन है बे? क्या है तेरी वकाद उनके आगे पता है जब तू कॉलेज में बुक्स पढ़ रहा था तब मैं लड़कियों को पढ़ा करता था जब मैं इतनी पढ़ाई के बाद खारा नहीं उतर पाया तो तू क्या खारा उतर पाएगा बे जा कुछ और कार अरे बताईए ना हुआ क्या अरे नहीं वा भी ताक भाई तू तो फर्स्ट्रेट हो गया है मैं क्या करूं अरे इस रज्जी को देख इस पे दस सड्या लटकी वही है लेकिन मेरी एक भी शट नहीं है उस पार तुम देखरो ना मेरी आरत को साली शोना साली शोना करके मेरे पास एक भी शट खरितने के पैसे नहीं बचे बन्यान भी उतर जाएगी देख दस तोला सोना लिजा का गिफ्ट में अगर उसे हैपी बड़े बोलेगा ना विश्ट करेगा हाई हैपी बड़े तब तु श्याद एक कोशिश है एक जान लेवा कोशिश बहुत खतरनाक हां तू तो गीला हो गया है मैं जैसे गीला हुआ ना बेटा वैसे ही शादी के बाद तू भी गीला होगा समझ लेरा लेकिन सबसे पहले तू एक काम कर अपनी बनियान को दोखे इस रसी पे डाल दे सुनिये जी हो गया अरे हां हो गया अरे तेरी अंदर जाओंगा तो वो रूलाएगी बाहर आता हूं तो ये रूलाता है जिन्दीकी रोने के लिए रहगे ये बस सब बहिया, सीनू है क्या? नहीं है सर, उसके पापा है सीनू से अच्छा है कि उसके पापा से बात करूँ 24 गंडे टीवी देखते रहते हैं, अपडेट होंगे ओके लड़कियों के एक्सपेटेशन को कंपेर करके इनकी जोड़ी ऐसी है, उनकी जोड़ी ऐसी है उन दोनों को कंपेर करो, और किसके बीच ज़्यादा प्यार है ये तुम्हें सोचना चाहिए अरे रुको बेटा, अरे रुको, अरे मुझे तुम्हें एक बात बतानी है आगया, आगया लड़कियों के उमीद पे खरा उतरना इतना असान नहीं है लड़कियों को पटाने के लिए जितना सिद्ध से तुम मेहनत करते हो उसकी एहमियत को मैं समझता हूँ तुमने इतनी मेहनत से उसे प्यार किया, उसे पटाया लेकिन वो तुमारे प्यार को एक्सेप्ट नहीं ही हमारी उम्मेदों पर जो बना सके हमारी उम्मेदे इतनी बड़ी नहीं बहुत छोटी है बस हमारे साथ थोड़ा समय बिता सके हम जो कहे उसे सुन सके हमें थोड़ी अपनी एटेंशन देने वाला हो लेकिन सब पागलों की तरह कुछ और ही सोचते हैं मेरे बॉइफरेंड को ही देख लो फेस्बुक के लाइफ चैट के अलावा कभी लाइफ नहीं दिखता इसलिए तुम तुमारी गर्फरेंड की आखे खुलते ही उसके सामने दिखो कॉलेज है घर है ये सब सोचे बिना उसे सर्प्राइज दो उसने तुमारे बारे में सोचा की उसके आखों के सामने प्रकट हो जाओ हमें प्यार करने वाला हमारे साथ हो उसके अलावा हमारी कोई एक्स्पेक्टेशन नहीं होती हम आखे खोले तो हमें प्यार करने वाला सामने दिखना चाहिए तो कल ही जाकर उस लड़की से मिलो वनरा तुम अगर तिल हो तो मैं तुम्हारी धड़कर तुम जहां पी रहोगी मैं तुम्हारे साथ रहोंगा जिन्दगी के हर पल में मैं तुम्हारा साथ दूँगा जब तुम आखे बंद करोगी तो तुम्हारे सपने में आऊँगा आखे खुलने पे तुम्हारे सामने रहूँगा मुझे पता है मैं हमेशा तुम्हारे साथ तुम्हारे पास रहूँ यही तुम्हारी expectation है ला पर अगर 24 गंटे तुम्हारे साथ रहूंगा तो ये बताओ कि पैसे कहां से आएंगे तुम्हें क्या लगता है कि हम लड़कों के पास कोई काम नहीं है तुम लड़कियां ऐसी सोच रखती ही क्यों हो या कि सोचते ही सामने आ जाओ तुम लोग जैसे ही कॉल करो हमें तुरंद फोन पिक कर लेना चाहिए कब मेरा बर्थडे आ रहा है कब मेरी फीज भरनी है इस चीज की हिडन देती हो क्या कितनी मेहनत लगती है अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए लेकिन तुम लोग के चक्कर में हम अपनी च्छाओं पूरी ही नहीं कर पाते अच्छा एक बात बताओ मुझे ये सब कब तक रहेगा हा यही जब तक हम दोनों बैचलर रहेंगे और शादी होने के बात क्या होगा तुम ही बोलोगी तुम बदल गए हो तुम चेंज हो गए हो यही बोलोगी और यह सुनकर के मेरा दिमाग खराब हो जाएगा तो क्रपा करके मेरे बारे में ऐसा मत तोचना पीज चलो मैं तुम्हें अपनी बात बता देता हूँ मैं सुभे सुभे ऑफिस जाओंगा वहां से हसते हुए वापस आऊँगा या रोते हुए या फिर मायूस होके ये सिर्फ मेरे ऑफिस के बास पर डिपेंड करता है लेकिन फिर भी तुम्हारा ख्याल रखोंगा हमेशा तुम्हारी आँखों के सामने रहूँगा तुम्हे बहुत प्यार करूंगा ये सब कहके जूटे वादे नहीं करना चाहता मैं सो अब तुम्ही बताओ कि मैं तुम्हारे लिए करेक्ट हूँ या नहीं करेक्ट हूँ तो फोन करना नहीं तो नमबर डिलीट कर देना एस यो विष प्योटे बताओ करेक्ट है अभी अब जिस्ट लिसन दुनिया में सबसे ज़ादा इस्तमाल किया जाने वाला सेंटेंस आई लव यू है और सबसे ज़ादा मिस्यूज किया जाने वाला भी सेंटेंस मजसे फ्रेंड्शिप करने के बाद मुझे आई लव यू कहते हैं तो तुमसे मिलने के आठ गहंटे, दस मिनट और बीस सेकंड्स के बाद अपनी लाइफ में पहली बार मैं तुमसे कह रही हूँ I love you पहली बार I love you कहा, रिस्पॉंस नहीं दोगे Hello? Hello? Are you listening अभी? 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 हाँ? तुमने लिस्निंग कहा ना? I am listening तो शादी कब करनी है? करने कहाँ? पार अपने कहां? प्रीक सेकंट कब करनी है अपने कहाँ कहाँ अपने कहाँ कर दो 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 झाल झाल यह तो तमन्ना की थरह नाच रही है और यह यहां दुखियों के लेटे हुए है पता नहीं क्या हो क्या वो तो इतना साड़िस्ट है कि मिस्ट कॉल दी करके फोन स्विच्ट आफ कर लिता है यार वो देख वा गई शाल बदल गई मुस्कुराट बदल गई हैस्टाल भी बद तुने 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 नहीं उसने मझे बठा लिया हां तो अच्छा ही है ना अब फ्यूचर प्लान क्या है हम आज फर्स टाइम उसके साथ बाइक पर जा रहे हैं बहुत समल कर बैटना चाहिए बाइक पर रोड पर स्पीड ब्रेकर्स होते हैं टर्निंग सोते हैं आउट कर्स होते हैं रोड़ पर गढ़ी दे रीबाटों तो तो फर क्या करोगी हां यार यार यह चार बार बाइक पर गए थी और हर बार वही हुआ चूप करो यार हमें बहुत कंट्रूल करणा चाहिए लड़के बहुत जल्दी बहेग जाते हैं हमें ही अधिस्टिंस मे लोगों को सोना शो अफ करना बहुत अच्छा लगता है डिस्टेंस डिस्टेंस मुझसे डरके इस तरह से बैठ गई हो क्या अभी कहां लेकर जा रहे हो मुझे अभी मैं宇ह तुमसे पूछ रही हूMore अभी बोलोना अभी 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 स्टोप अभी रोको कि نहीं तो मैं कूछ जाऊंगी रोको अभी अभी यह क्या है अभी, कहां ले आये मुझे मा, तुम्हारी बहु आ गई वन्नन, मेरी मा सुशीला जी, तुमसे वादा किया था ना मा कि सबसे पहले तुमसे ही मिलवाऊंगा लो आ गई मेरी मा को कुसरे पांच साल हो गए मैं घर पे बैटके मा का इंतसार कर रहा था लेकिन मा का एक्सिलेंट हो गया और वो हमेशा के लिए मुझे से दूर हो गई मम्ता की छाया से दूर हुए पांच साल हो गए मा से जिद करता था मा मुझे दुनिया की सारी चीज़ चाहिए मेरी मा मुझे छोड़के जा चुकी है मुझे इस बात का विश्वास आज भी नहीं है आज भी जब मैं सोया रहता हूं तो लगता है जैसे वो मुझे जगाएगी हकसर डाइनिंग टेबल पे आके कहता हूं मा मुझे बहुत भूख लगी है और मा नहीं होती वो घर पे कितनी भी देर से आये लेकिन आते ही किचन में चली जाती थी जब तक मा हमारे साथ होती है हमें मा की एहमियत पता नहीं चलती किसी की एहमियत किसी के जाने के बाद पता चलती है फिर हम चाह के भी कभी मिल नहीं पाते हैं फिर हम कुछ भी करी कोई डाटने वाला नहीं होता मा की कमी बहुत खलती है मुझे मा मुझे क्यों छोड़के चली गी बता हो ना वंदना क्यों मुझे आनात बना दिया सब कुछ होने के बावजूद भी ऐसा लगता है कुछ नहीं मेरे पास जब भी तुम्हारे पास आता हूं रुला के ही भेज़ती हो अच्छा मा बताओ ना कैसी लगी वंदना असल में पैरेंट्स को हमसे कितनी उमीदे होती है डॉक्टर बनाने के लिए इंजिनियर बनाने के लिए ये सेट वो सेट सब लाकर देते हैं बिचारे हमें कुछ भी करके उनके सपनों को पूरा करना चाहिए और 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 थोड़ा और क्लोज आ सकता हूं क्या आकिर हमारे माबाप हमें बनाने के लिए कितनी मेहनत करते हैं इतना सब कुछ करने के बाद भी हमारी गलतियों को माफ करके हमें अपनी छतरचाया में रखते हैं ये सब हमें कभी भी भूलना नहीं चाहिए और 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 थोड़ा पास आया जा सकता है क्या असलमें पैरेंट्स जीते ही हमारे लिए हैं, हम लोग ही उनकी दुनिया और वो हमारी दुनिया होते हैं, हमें भी अपने पैरेंट्स के लिए कुछ करना चाहिए. और, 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 तुमहारी गोद में सिर रखे सो सकता हूँ, क्या? अब मज़नादेगा. यहाँ इतनी तूर लेके आया तो भी यहाँ पर आगया यहाँ क्या भाई दिस्टर्बेंस है ही नहीं है सुछ किलो मेटर दूर भी पहुंच गया थैंक्स थैंक्स फर सर्प्राइज विजिट गड्ड्ड्स यू यार चलो अब देख क्या रही हो अब उटो चलो यहाँ से इसके शेकल पे मज़ अंदर बहुत टेलेंटेड़ है चलो चलो तो दीदी को कैसे पता हूँ कैसे भी बता दू मगर पापा को मेरे लव मैटर के बारे में बता नहीं चलना चाहिए बोलू बोलता हूँ क्या नहीं नहीं बूलती हूँ अब क्या हुआ कुछ बात करनी है मुझसे वो मैं कैसे बता हूँ समझनी आ रहाती थी पर मैं बता देती मैं एक लड़के से प्यार करती हूँ वंदना तु मुझसे प्यार करती हो गया वो वही प्यार करता है मैंने तुम कैसे रियक्ट करोगी ये सोचकर टेंचन हो रही थी दी तुम्हारी थोड़ी हेल्प चाहिए मेरी क्या हेल्प चाहिए कुछ नहीं दीदी सिंपल है पापा मेरे ले रिष्टा देख रहे है ना तो तुम पापा को कॉल करके कहो कि हमारी एरिय में एक बहुत अच्छा अच्छे से बताओगी तो वो जरूर देखने आ जाएंगे जिससे प्यार करती हूं उसी से ओफेशली अरींज मैरेज करूंगी वरना सब लोग लव मैरेज लव मैरेज कहके एक टैग लगा देंगे प्लीज ना पापा को बोलो ना दीदी मैं क्या बोलू मेरी खुद की ल अगार जीजु ने शेविंग कर ली तो पापा को कॉल करूगी ना मैंने उनसे कहकर देखा कोई फाइदा नहीं दीदी अगर जीजु ने दो मिनट में शेविंग कर ली तब तो आप कॉल करूगी ना ठीक है जाओ देखती हूं टू मिनिट्स hai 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 hi Maensh इतने दिन के बाद गॉल कर रही हो कितने दिन से तुम्हारे कॉल आने का वेट कर रहा दा पता है मेरी गालो को तुम्हारी दाड़ी चुब रही है मेरी दाड़ी है क्या बहुत बढ़ गई है क्या अभी करता हूँ just one minute just one minute दीदी तुने ऐसा क्या किया? मैजिक, अब तो पापा को कॉल करोगी न? कॉल क्यों करना, पापा को डारेक्ट यहीं बुलाती हूँ तु जाके अपने आशिक को तयार कर थांक्यू क्या कर रहे हूँ? ऐसे नहीं, अरे? फॉर्मल्स पहनने पढ़ेंगे ऐसे तुम नहीं आ सकते हो ऐसे करने क्या वाली हो? मुझे बेचना तो नहीं है बेचने का तो सोच लू मगर तुम्हें खरीदेगा कौन? आखिर कमी क्या है मुझमें? हीरो जैसा हूँ मैं हीरो हो या सीरो हो ये पापा से मिलने के बात पता चलेगा क्या का? तुम्हारे पापा आने वाले हैं क्या? मेरे घर आकर मिलना है उन्हें मैंने पूरा ड्रामा डिजाइन कर दिया है मेरे दीदी तुम्हें पापा की सामने बहुत अच्छा लड़का है ये कहके इंटिड्यूस करेंगी ब्लू शर्ट ब्लाक पैन पहन कर नीटली टिप टॉप बन कराना है इंटलेक्च्वल ब्रैंड इंबस्टर बन कराना है तुम्हें चीक है मेरे पापा को देखते ही बहुत ही सिंसियरली बात करना जड़ा बोलके दिखाओ मैं वीडियो बनाती हूँ अभी इतनी ओवर एक्टिंग यू कर रहे हो ए अंकल अपनी बेटी दोगे या एक्स्टर करने की सरूरत नहीं है बी सीरियस, फर्स इंप्रेशन इस दे बेस्ट इंप्रेशन और हाँ, 9 a.m. शाप इन दे मॉनिंग ओके, वैसे तुमारे पापा करते क्या है अगर यहां रहना है तो मेरी चपल के नीचे रहना होगा मेरे कदमों पे सिर रखना पड़ेगा हाँ, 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 जा बे सही कहतो भाई ले जा इसे हाँ साब क्या रहे जोगी सुना है, तु मेरे बारे में इंक्वाईरी कर रहा है तेरे साथ जो भी आये थे उन्हें तेरी आँखों के सामने मार डाला मैंने देखा न तुने शेर को जिन्दा रहने के लिए हिरन का शिकार करना ही पड़ता है किसी को मारना खेल है मेरे लिए गलती हो गई, माफ कर दीजे, मैं जा रहा हूँ कहां जाएगा प्लीज सर्थ कोई बात नहीं, आजा, बैट मैं चलता हूँ सर्थ बैट बोला गवाह के लिए पूरा जिला ढूंड लिया तुने ये सच है ना, ये कोई फिल्म थोड़ी है रो मत, रो मत, रो मत अभी और एंटर्चेन्मेंट होगा अभी एक और आने वाला है जिसको मेरी बेटी से शादी करनी है वो मुझसे बात करने आने वाला है शेर के मुँ में हाथ डालने से क्या होता है उसे चबा जाता है वो उसे भी तेरी आखों के सामने मार डालूंगा और तू मेरे क्राइम सीन के वीडियो बना कर इंटरनेट पे डालने वाला था डाल देना तू भाई, वो आ गया अभी, आ गये क्या? ठीक हो ना? आओ, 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 वहाँ क्यों खड़े हो? डर लग रहा है क्या? डरने वाली कोई बात नहीं है आओ, आओ, मम्मी पापा कैसे है? आजाओ, आजाओ, बैठो बिटा कुछ खाओगे? चिकन बनवाया है तुम्हारे लिए खुब मजे ले लेकर खाना बेटी बंदना कौन आया है जरा देखो तो आओ, बिटी आओ, आओ, अभी बहुत अच्छा लोड़का है गोरा चिट्टा भी है, तुम दोनों की जोड़ी करेक्ट है देखो बेटी, अच्छा से देखो, जी भर के देख लो, आराम से देखो जिन्दगी भर के लिए नहीं, आगरी बात देखो ये क्यो औरे, तुझ में इतनी हिम्मत हो गई है अराम सादा, मेरे घर आकर मेरी बेटी से शादी करने को बोल रहा है तुम एए, लाग जालो इसे अभी इस वक्त क्यों फोन किया अरे, क्या बताओ यार, कल तुम अपने डैडी से मिलवाने वाली हो ना, कैसे हैं, क्या करते हैं ये सब तो तुमने बताई नहीं, आरे, वो मुझे सबने में आके डरा रहे हैं हलो, मेरे पापा कोई अक्शन मास्टर नहीं है, वो बहुत ही फ्रेंडली फादर है, गवर्मेंट इंपलाई की तरह बहुत ही सिंपल रहते हैं, तुम चैन से सो जाओ, वरना तुमारा ग्लामर कम हो जाए, कैसे सो, डर के मारे नीन नहीं आरी है, थोड़ी वैसी बात करो क्या बात करूँ, अरे वैसी यार, जल्दबाजी क्यों है इतनी, कल अपने ससुर्जी से बात करना पहले है, अब हाँ, ठीक है, तब तक मैं कोई और सपना देख लेता हूँ, सुभे मिलते हैं, बाई, अवे, दिखता नहीं है क्या, अभी मैं किसी औरजन काम के लिए जा चल निकल यहां से, अच्छा, पापा कैसे हैं आप, ठीक हो बेटी, मम्मी कैसी है, वो भी ठीक है बेटा, ठीक है पापा, आप फ्रेशो कराईए, नहीं बेटा, पहले कॉफी लेके आजाओ, ओके, बापा, कैसे आप, ठीक हो बेटा, तेरी पढ़ाई कैसी चल लई है, सु जस्ट वॉन मिनट पापा, पापा कॉफी पापा, एक बहुत अच्छा लड़का है, वो कैसुली मैंने उसे बुलाया है, आपको पसंद आ जाए तो हम जाके मिल सकते हैं एसे बताना जैसे मुझे कुछ नहीं पता, वो वंदना को इस पारे में कुछ नहीं पता, ओपा, पापा, मैं वो बता रही थी ना, आग है वो, नस्ते अंकल, अबे, दिखता नहीं है क्या, अभी मैं किसी औरजन्ट काम के लिए जा रहा हूं इसलिए बच गया, चल निकल अगहा है, तो हुआ कि अगहा है। और इस वेअ है, नहींसा सून दोजना चल नहीं है बताँ अ मनें वोणो कमें अ हैं से इसलिए जा रहा हूं योप सब्लूनल अगहल लुटल हया। ऐर भी मैं जसे हास तो थीखते ना, मुझे से आखे और ज़ने बन बतां आखते हा ब इंडिया के बैटिंगे हैं ताइंक यू लो पीओना यापकी बड़ी बेहन है क्या चोटी बेहन है ओ आपका नाम वंदना ओ नाइस नीम अच्छा नाटकर रहा है और आपका नाम आउसकर दे देना चाहिए कॉलेज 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 और आपका कॉलेज पीटी बंदना तुम जाओ बेटा बेटा हम बात में मिले ओके अंकल दीदी जरा यहां आना एक मिनट पापा दीदी पापा को अभी पसंद आया नहीं पता करो ना अभी नहीं बात में पूछती हूं नो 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 मेरी अच्छी दीदी पूछो ना पापा लड़का कैसा लगा आपको तुम ने जितना जल्दी फैसला किया है उतना जल्दी फैसला मैं नहीं ले सकता हैं यह अंकल अवा यू लॉंग टाइम नॉट सी यू तुनाइट यह कौन बेटी जो हमारे घर में घूम रहा है आपके दामाद है पापा इसने बापा रहे माइश आज इतने दिल बाद कैसे कॉल किया बिजी थी इसले इतने दिन से आंसर नहीं कर पाई तुम भेले ही बिजी थी लेकिन उसके बाजुद मैंने तुम्हें कॉल किया पता है क्यों? तुम्हारे फोन पे जब रिंग जाती है तुम ऐसा लगता है जैसे मैं तुमसे बात कर रहा हूँ रियोली? अभी नहीं, कल आओगी, तुम्हें रंग लगाने के लिए रंग? ओ, कल होली है ना? असल मैं तुमसे जब से पहचान वी तुम्हें होली डे क्या? होली डे भी भूल गया हूँ ओ, महेश, जब तुम ऐसी बाते करते हो तो कैसे लगते हो पता है? कैसा? महेश, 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 कोई ग्रॉस कनेक्शन है क्या? हाँ, सर, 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 थैंक यू, सर, हलो, मम्हें उठ रही है जाद, मेरी बीबी अल्रेडी उठ गई है तो किसे कवर किया? उसने ही मुझे स्वेटर से कवर किया वैसे तुम पूछ रही थी ना कि मैं किस की तरह लगता हूँ, किस की तरह है? तुम ना, वो बेलकुल हीरो की तरह लगते हो उतर, उतर, उतर आओ, आओ, कम उन, कम उन, कम उन, भाईया, अंदर कोई है क्या? बोरी भी नहीं है ओके, तो फिर दो दे दो, दो टिकट दो, अरे जल्दी दो जल्दी है तुम है, लो अरे भाई, सुन भे, तेरी तो, आओ, आओ असल में मैं तुम्हीं ये फिल्म क्यों दिखाने लाया हूँ, पता है क्या? यूद को खराब करने में फिल्म ही जिम्मदार है और तुम्हें पता है, फिल्म में हॉट सीन होते हैं जिसके कारण यूद बिगड़ रहा है हीरो को, हीरो इंच को टच करने का कोई सीन ही नहीं होना चाहिए ऐसे तुम्हारे हाथ पे हाथ रख लू क्या? असल में लड़के-लड़कियां फिल्म देखने आते ही क्यों है, तुम्हें पता है? फिल्म इंज्वाई करने के लिए नहीं, अपना इंज्वाई करने के लिए आते हैं बहुत सारे लड़के-लड़कियां जो फर्स्ट नाइट में करना चाहिए, वो फर्स्ट शोव में कर लेते हैं तुम्हारे कंदे पे हाथ रख सकता हूँ क्या? अरे, फिल्म में लिप किस क्योँ? मुँ से मुँ लगाना कोई एक्टिंग है क्या? ये बिल्कुल गलत है, तुम्हें चूम सकता हूँ क्या? मेरे फिल्म को हिट कराने वाली ये ओडियन्स है मेरे दोस्त हैं ये हमारी फिल्म आने वाली फिल्मों का रिकॉर्ट थोड़ देगी इतना सारा प्यार देने के लिए आप सभी का शुक्रिया ऐसे भी बड़ी बड़ी ब्लॉक बश्कर फिल्म है देता रहूंगा आपके फैंस गाना सुने के लिए ओवर स्पीड से भी उपर जा रही है कि अधिया जब देखेंगे आपके साथ एक विश्य पर बात करने के लिए आया हूं तो एक विश्य आपको समझ में नहीं आएगा क्या बात कर रहे हो मोदापर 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 क्रिपा करके हमारे फिल्म की पाइदेसी मत कीजिए डॉंट इंक्रेज पाइदेसी अब हमारे युन आपसे दो बात करेंगी लग डाली सबको मेरा नमश्कार कैसे हैं आप सब मुझे अपॉर्चनेटी देने वाले डारेक वाच्मिन का भी नाम बोल मेरा भी नाम बोल और सभी ओडन्स का धन्यवाद है अब जलो यहां से इसकी तो मैं थ्राब करके रखिया यार यह यह तो तू मच है मुझे देखते ही तुम्हारे पापा दामाद जी कहके चिलाएंगे मैंने ऐसा सोचा था लेकिन वह कुछ बो तुम्हारी बाहर मार्केट नहीं है ना इसे क्या देख रहे हो तुम्हें समझ में नहीं आता क्या अरे जहां देखो तुम्हीं लोग दिखते हो पार्क में बस में गारी में हर जगा तुम लोग चिनर्स पार्क को भी छोड़ोगे या नहीं क्या हुआ क्या प्रॉब्लम ह आपको प्रॉब्लम है इसलिए आप लोगों को यह बात बोल रही हूं मैं गेट आउट फ्रॉम यह बच्चे खेल रहे हैं इतना भी कॉमन सिंस नहीं है क्या आपको बच्चे आते हो और पूछते ममा वो दोनों क्या कर रहे हैं तुम ही लोग बता उन्हें क्या जवाब दू माइंड यो लेंगविच जश्ट अप एंड गेट आउट लवर्स पार्क होते हैं वहाँ जाकर बैठो वहाँ देखो देखो जरा उन्हें उस चिंपैंजी को देखो यहां उसे आने की क्या जूरूरा थे किसी जू के जगह पे चुरंग पाक में आ गया है अब तुम हो मैं कौन हो तुम जानती नहीं हो अभी अच्छा कौन है इसकी बड़ी बेहन हो हम इसकी एक लौती बेहन हो इस चीटिंग क्या बात है भाई भावी तो बेहत खूब सूरत है कंग्रेचिलेशन्स क्यों आटी पसंद आई यह नहीं आटी है नहीं आटी मत बनो वरना पु आटीं सब थीक है पर मैं बारे के बारे में सोच रही हूं आपके डाड़ एकसेप नहीं करेंगे बहुत स्र ट्रिक्ठ है क्या ही वैसे तो नहीं है पिर बहुत ही हाइपर है मेरे पापा जैसे ही सीन में अंधर होंगे न रहे को साइलेब को ओड़ेगा bene, वो सब चुड़ सारी बातें उनको हमसे पहले बता होनी चाहिए, अब हमें ही कोई चीज नहीं पता होगी, तो उन्हें कैसे बता चली है, सही कहा, मुझे ही देख लो, चार साल पहले शादी हुई थी मेरी, लव मैरिज, और वो भी डॉक्टर है, उनके घर वाले राजी नहीं थी, इसलिए हम करने में पूरे दो साल लग गए, हां, तो चलो, चलवाता हूं तुम्हे अपने पापा से, पापा, दीदी बिल्कुल भी ठीक नहीं है, नहीं होगी अच्छी, बिल्कुल अच्छी नहीं होगी, बडों के खिलाब जाके शादी करोगे तो कहां से अच्छी होगी, लेकिन अफसोस हो रहा है पापा, अफसोस हो रहा है तो क्या, हां, मा नहीं थी, बाप भी नहीं था, क्या, हां, जीजा जी उन्हें मारते भी हैं, ऐसे कैसे मार रहा है, किसलिए मार रहा है, तुम क्या कर रहे हो, तुम दोनों की तो आपस में बहुत अच्छी बनती है ना, हां, स हाँ, बोलो अभी दो साल से जिसका सपना देख रही थी आज पूरा होने वाला है वो मैं पापा को लेकर आ रहा हूं आज सब कुछ सेट हो जाएगा ठीक है ठीक है तुम्हारी जीजु को मैं संभाल लोंगी तुम आ जाओ वाट इस दिस सब कुछ बताने का टाइम नहीं है लेकिन आप एक बेवडे इंसान क्या कहा बेवडे इंसान वाट इस नॉंसन्स सुनिये जी जस्ट कैरेक्टर की डिमांड है आप मुझे रोज स्पीकर मारते हो और आज मेरे पापा आकर मुझे बचाएंगे मतलब मेरे पापा की अटेंशन पाने के लिए तुम्हे मुझे मारना होगा अहाँ क्या ना है लगता है पापा आ गए यही घर है पापा वो क्या वो लोग शायद अभी भी जगर रहे है चल अरे बहुत सिंपल है तुम्हें अबस आक्टिंग करनी है यू इडिएट यू इरिस्पॉंसिबल तुम कर लोगे ना आइडों नो मुझे मारो जल्दी करो तुम्हें मारू भगवान लगता मुझे ही कुछ करना पड़ेगा तेरी तुप क्या क्या रहे है क्या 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 इसे प्यार करता है उसे भगा कर ले गया ऐसे मारने के लिए तेरी हिम्मत कैसे हुई एक लड़की पर हाथ उठाने की है मुझे छोड़ दीजे नहीं पापा पापा तु उसे मार रहा है ना फिर भी वो तुझे मार खाने से बचा रही है यह होती है पापा समबडी सेव मी गलत है बेटा एक तो तुम लोगों ने लब मेरेज की ऐसे में एक दूसरे का खया लखना चाहिए कोई प्राबलम है तो हम बड़े बैठे हैं ना पापा यह हमारी पेटी है बिलकुल तुम्हारी मा की तरह है मतलब नाना जी और आपको मैंने ही मिलाया ममी हाँ बेटा इसलिए तो तुम हमारी लाडली हो फिर हमें कौन मिलाएगा दीदी को तुम मीनी ने मिलवा दिया लेकिन तुमने इस बार में कभी सोचा ही नहीं तो फिर क्या करने की सोच रहो कुछ कहूंगा तो इमोशनल हो जाएंगे इमोशन जादा हुआ तो मेनेटेशन करने लगेंगे सोचता हूँ कुछ मैं टूइस्ट काइड जैसा दिख रहा हूँ ना चेश्मा लगाता हूँ अच्छा सुनो सुनो मुझे किस्टो की क्या है भीक मांग रहा हूँ ऐसा लग रहा है मा दियर मेश पाइवां टेकिस बट विदाउट मेश चेश्मा यह तो सुहाना स्पेकिंग निस कोर्स की तरह है रामिंग कर दीना एकदम किलेरली ओहाँ ठीक है अपने फ्लो में चलता हूँ जाए कबीर सिंग हाई माहेश हाई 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 तुमसे कुछ पूछने के लिए सोच रहा था फिर पेकिंग ओके कहो कि तो तिस चालिज ती कुछेंगा पूलो ना माहेश मुझे एक चुमा चाहिए I want to kiss क्या मना मत करना फोन पही देदो प्लीज प्लीज यह नाटी यहां मम्मी है तुम्ही दो नाटी वन मिल्ट हाई थैंक्यू थैंक्यू इलाईजी फ्लेवर क्या हुआ महेश रहारसल कर रहे हो गया क्जया ठाहर्त मम्म यह रहा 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 मम्म यह से electorate 앞 में हिरी किव क्योंकि है यह नहीं देखारी हूँ यार क्या कर रहे हैं क्या कर रहे है क्या क्या बताओ मै आओडयो चार चल रहा है वीडियो कुछ और चल रहा है तुम क्या करोगे मज नहीं पता, लेकिन को कट करना होगा एई, वो कॉल गर्ल नहीं है, कॉलेज गर्ल है, मेरी दोस्त है हाँ, वही न, कॉल करने वाली गर्ल हम दोनों मिल गए न, अब बीच में इस ड्रामे की क्या सरूरत तुम्हारे जीजु उसके प्यार में डीपली डूप गए है अगर ऐसे ही चलता रहा तो दुनिया छोड़के निगल लेंगे हम, इस बारे में कुछ सोचता हूँ मैं, रुको हाँ, बोलो पेपी अज़ो महेश, डैडी का कॉल आ रहा है, मैं दस मिनिट में कॉल बाक करती हूँ दस मिनिट क्या, दस दिन ले लो हाँ, तुम्हारे लिए तो मैं हमेशा वेट करता रहूगा हेई, जीजा जी क्या कह रहा है वो तो तलाग दे देंगे कह रहे है अरे बाप रहे, उन्हें ये सब करने के लिए माना करो और बोलो कि कल मिलती हूँ और कितनी देर मुझे होल्ड पे रखोगी अरे, और कितनी देर बैठे रहे है होगे, सुभा जॉगिंग करने के लिए आये थे, वो भी चले गए और एक तुम हो, जो मुझे सनी लियोने के मुवी दिखा रहे हो और उदर देखो, उस वाले पेड को तुम्हारे आड में बैठे है, फिर भी अच्छे है सुभा जॉगिंग करने वालों के साथ है थे, आज मेरी आड में बैठे है वो तो सारे रात को इस सेक्यॉरिटी से सेटिंग करके आ गए थे मुवे और क्या क्या बताऊं तुम्हें यहाँ पर यह हाल है, तो गाउ के पेड़ों का क्या हाल होगा अक्सिजन लेने वाली जगह पर, अस नीलता बढ़ रही है, क्या करे है एलो, हाई मैश हाई डार्लिंग, तुम कैसी दिखती हूँ यह सोच के मेरी हाटबिट बढ़ती जा रही है, पता है क्या यह तो बताऊ तुम कहा हो, कैसी डिलस पहनी हो तुमने तुम बताऊ ब्राउन वाली क्या टूटो मुझे नहीं क्या, ब्राउन वाली नहीं हो क्या ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओके-ओक-ओके-ओके-ओके-ओक-ओके-ओके-ओक काटो महेश काटोगी कहा था न तुमने काटो ना काटों आधा भागूंगा आउ महेश एक हप तो दे दो मुझे मेरे दिमा कराब है तुम्हे करूंगा चली हलिगल फोन पर कोईल जैसे है वाल और असल में कौबे जैसी हो काटोगी कहा था ना सामने नहीं दूगा महेश लोरी के नीचे निम्बू के तरह पीछे जाना मन्जूर है पास बताओ प्लीज प्लीज मुझे अपनी बावों में समालो महेश मेरी शादी होगी है मुझे माम करो मुझे चोड़ों महेश बहुता है अश्या से गवभी होता है इस दुनिया में मैंने तो कभी सोचा भ अब यह होती है संदर्थ की पावर अगर यह लड़की खुबसूरत होती न तो तुम्हारे जीजु उसके पीछे घुमते रहते हैं अब जीजु उस लड़की को कॉल नहीं करें तो प्राब्लम सॉल्फ हो गई हो गई समझ लो पर एक दू दिन थोड़े डिप्रेशन में कहीं कोई शॉक वॉक ना लगा लें इस भात का ध्यान अखना बाकी कोई प्राब्लम नहीं है अबी मैं चलती हूँ अरे थोड़ी दिर और बैठो ना क्या है अबी तुम भी ना जब भी तुम लड़कियां बाहर आती हूँ तु चलती हूँ चलती हूँ का रिंग्टोन सेट करके आती हो क्या यहां पार्क में मैं बस सब को रोमैंस करते हूँ क्या बिसिकली तुम लड़कियां किस तरह की होती हो पता है तुम लोग यह सोचती हो कि लड़के कुछ करेंगे तो मज़ा आएगा लेकिन बाहर तो ऐसे दिखाती हो जैसे सती सावित्री हो दूसरी लड़कियों को छोड शबलग SY … बेसारी मीर तुम मेरे बारे में क्या सोचती हो तुम क्या लगता है तुमसे मिल ना होता है तो रात बर रहलसल करता हूँ क्या मैं मतलब कुमारे मन में यह सब मैं तुम्हारे लिए टेकिन फौट ग्रänderट जू कुछ भी कर सकते हो किया कुछ आसा ही सोच लोग तुम लड़कों का दिमाग कैसा होता है देख ले तुम लड़कें कैसी होती हो मुझे नहीं पता है क्या सब कुछ लड़के ही करते हैं तुम तो कभी भी हमारे उपर कोई भी ब्लेम लगा देती हो अच्छे से प्रेपैर हो कि आये हो लगता है क्यों छोड़ देने का इराद बेटी एक मिनट रुको एए कौन है वो लड़की तुभारे साथ यही प्राब्लम है कुछ बताते ही नहीं हो ठीक है चलो दीदिक पास पापा कॉफी यह क्या है बिटा पार्क में पता नहीं किस लड़की से जगड़ा कर रहा था यह तो अच्छा हुआ कि मैं पहुच गया अभी जाकर उस लड़की का फोन नंबर लेकर आओ कल ही हम उसके घर बात करने के लिए जा रहे हैं कुछ ऐसा ही सोच लो तू मज़्या मज़्या तू हम लोग ही जाएंगे का रहे कोई बात है तो पहरेन उसको बतानी चाहिए ना बाइक में पेट्रोल नहीं होता तो बताते हो ना वैसे ही बाइक पे पीछे बैटने वाली लड़की के बारे में नहीं बता हो गया है अभी, अब पापा को तुम्हारी लव के बारे में पता चल गया, तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्व समझो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है, प्रॉब्लम क्रियेट हो गई है अच्छा वो कैसे? कुछ नहीं दीदी, मैंने उसका भाव बढ़ा दिया है अरे फोन यहां कैसे? मैनेजर का कॉल है, लीजिए बात कीजिए थैंक यू, हलो हाई महेश, हाव आई यू? मेरा नाम महेश नहीं है, महेशवर राव है मुझ पर गुस्सा कर रहे हो क्या? पसंद नहीं आई क्या मैं तुम्हें? क्या आप पागलो जैसी बाते कर रही हो? मेरी शादी होगे, यह समझी तू? एक ही बार दू हुई है ना, उपर से गुलाब जामुन भी नहीं बचे दे वो एनिवर्सरी पर रखा था, अगर ऐसी बाते करूगे तो मैं अपनी बीबी को फोन दे दूँगा अब दुबारा कॉल करेंगे तो मैं नहीं मिलूगा, धन्यवाद, आपका दिन मंगल मैं हो तेरी तो क्या हुआ जी, सिमका क्यो जला रहे हो? वो बिल जादा आ गया बिल जादा आ गया तो क्या हो गया? बिल जी, जाओ, जाओ, जाओ बहुत अच्छे से रहते हैं एक दूसरे को इतना पसंद करते हैं कि मैं बता नहीं सकता उनकी जोड़ी जैसे लैला बज़नू, रोमियो जूलियट, सलीम क्या नाम है बेटी उसका? अनारकली, इतना गहरा प्यार और प्यार करने वालों में जगड़ा तो होता ही है ना जैसे हमने नहीं किया क्यों? बताइए भाई साब, आपने नहीं किया क्या देखें भाई साब, बिल्कुल सज़ बताईएगा अपने दामाद को ही देखिए आपकी बेटी से कितना प्यार करता है मंदिर में भगवान की इतनी फोटो नहीं होती कलरफुल पंची के साथ कलरफुल फोटो किचवाने की एक्च्छा किसकी नहीं होती पर अक्सर वो पंची उड़ी जाते है दिल तूठी जाता है जवान बच्चों में जगड़ा तो होता ही है पर हमें उन्हें मिलाना चाहिए मैंने अपने बेटी दामात के जगड में इन दोनों को मिलाया था आप कुछ बोलतें क्यों नहीं? बोलने के लिए बचा ही क्या है कुछ भी कह सकते हैं दूद पतीले से बाहर ना गिरे इसलिए गैस कॉफी रखते हैं लेकिन अगर गैस ओन ही न करे तो दूद बाहर कैसे गिरेगा हम जो सोचते हैं वो होता नहीं और जो नहीं सोचते हैं वो हो जाता है सोचेंगे नहीं तो कैसे चलेगा अगर हम नहीं सोचेंगे तो कैसे चलेगा अंकल बहुत क्लोज है दोनों एक दूसरे के कल पार्क में पापा ने दोनों का जगडा देखा मेरा भाई भी कुछ नहीं बता रहा है आप थोड़ा इन्वाल्व होंगे तो मुझे पता है कि वो दोनों एक दूसरे को पहले से जानते अब इसमें मैं क्या कर सकता हूँ आप भी बताई इसे केड़वरी समझो वह भी बिस्किट निकल रहा है एक बर अपनी आखों से देखने के बाद ही कनफर्म करना चाहिए मतलब पापा यह कहना चाहरे है कि हमें उन्हें किसी चीज़ के लिए फोर्स नहीं करना चाहिए बस बेटी यह हमारे घर की प्रॉब्लम है हमें किसी पडोसी की तरफ रियाक्ट नहीं करना चाहिए यह हमारी फैमिली है हमें फोर्स करना चाहिए क्यों आप बात क्यों नहीं कर रहे है बात करने में क्या है बात तो किसी भी तरह कर सकते हैं फोन पर बात कर सकते हैं डिरेक्ट बात कर सकते हैं लेकिन सिर्फ बात करन आओ बैठो बिटा अब बात करने के लिए कुछ नहीं है इस ओवा बंदना भाई साब रुकी उसे मत रुकिये सर फोन में सब फेक होता है असलियत में क्या होता ये पार्क में ही पता चलता है पता लगने दीजे उने बाई बाई बाबी आ रही है तुम्हें ही देख रही है भाई अब भाई का कमाल देख तु प्यार में फसा के पकड़ूंगा सोचा था लेकिन आज रास्ते में ही पकड़ना पड़ रहे तुम्हें हाँ चल चल दिखाता हूं तेरे को चल चल बराबर जूम करके लेना भे अब देता हूं लिप टू लिप लाइफ ठीक है भाई तुझे मज़ा दिखाता हूं कि कैसे करते हैं पीछे कोन आ रहा है भाई लगता है पीछे बाभी का बॉइफ्रेंड आ रहा है कट्टी महेश हूं कॉपरेट का भाई हूं आज मैंने रेड कुड़ता क्यों पहने पता है क्या तुझे जिस दिन रेड कुड़ता पहनता हूं उसी सामने वाले का खून बहा के दम लेता हूं अरे बाग क्यों रहो बेर भाई अजार काड़ का एडरेस चेंज करवाना है अब लगा लुटे चलता हूं भाई मैं कॉर्परेटर का कसन हूं मुझ पर हाथ उठाया ने तुने मेरा बाई गाउं से बापस आगिया अब तु देख तेरा गला कटके रहेगा आजा आजा आ अब जूटी हमदर्दी मजज़ता एक बार ओवर बोल दिया तो ओवर बस बहुत हो गया मैंने एक फैसला लिया है कि मैं यह शहर चोड़ के चला जाओं का मुझे छोड़ा तो छोड़ा लेकिन चेहर चोड़ने की क्या जरूरत है अब इस बात का क्या जवाब दू तुमे यह पाग देखता हूँ तो यहां तुम्हारी याद आती है कॉलिस देखता हूँ तो वहां तुम्हारी याद आती है तुम्हारी यादों ने मुझे परेशान करके रख दिया है तुम्हारी यादों को मैं किसी तरह से भुलाना चाहता हूँ उन मैमरीज को ही फीलिंग्स क कभी नहीं समझूंगी, ऐसा सोचा था पर तुम्हें समझ गई अब ये मैं दावे के साथ कह सकती होगी सब खत्म हो गया, इस ओवा बनना खुद को समझाल कितने दिन ऐसे बैची रहेगी मैं तुझे इस हालत में नहीं देख सकती मुझे मेरे हाल पे छोड़ दो क्यों छोड़ दो कब तक इस तरह से बैठके रोती रहेगी तू एक बार आईनी में जाके अपनी शकल देख वो तो बड़ी आसानी से भूल गया लेकिन तू तो नहीं भूला पा रही है न उसे ऐसा कोई कामी नहीं किया उसने जो भूला सकूँ क्या कह रहे है तू सुन्दर्ता ही इंपोर्टेंट है सुन्दर्ता ही इंपोर्टेंट है ये कहकर उसने पहले ही सब क्लियर कर दिया था मैं ही पागल हूँ जो उससे समझ नहीं पाई क्या हुआ बता एक दिन जब आप और जीजू काम से गाउं गए थे तब वो गहर पर आया था अभी? दीदी और जीजू दोनों गए ये कैजवली कहा तो डारेक्ट गहर आ जाओके वैसे आज काफी खुबसूरत लग रही हो कितनी? किसी स्वर्ग की अपसरा से कम नहीं थैंक यू कॉफी? हाँ मैं भी आता हूँ तुम्हे कॉफी बनानी आती है? नहीं पीनी आती है चा बात है तुम्हे बनाना आता है बनाओ बनाओ नो वो प्लास्टिक अपल है अरे पता है मुझे वो तो ऐसे ही ले लिया इट विल टेक टाइंग चलो वैसे घर काफी अच्छा है शादी के बाद हमारा भी ऐसा ही घर होगा जिसमें मैं और तुम खुशी से रहेंगे है न? इस एन ओसम फिलिंग वैसे मज़ा आ रहा है आज यहाँ हमारा भी ऐसा ही होगा जिसमें मैं और तुम रहेंगे जिसे हम अपना कह सकेंगे उसमें इतनी फोटोस तो नहीं होगी लेकिन एक चीज़ जरूर होगी एक फोटो मेरे दिल में होगी मेरा यह सपना अखिर सज कब होगा का आज चल्दी पूरा हो जाए मुझे तो यह सोच के ही बहुत मजा आ रहा है कब हम साथ में होंगे क्या लवली फिलिंग रहेगी न? कुछ समझ में नहीं आ आज मेरी फिलिंग बहुत उबाल मार रही है वहां स्टोफ के उपर दूद उबाल रहा होगा क्या रहा है मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ दीदी अभी के जाने के बाद मेरी लाइफ में कुछ नहीं बचा सच में कुछ नहीं बचा लॉस्ट एवरिधिंग देख तो रो मैं कुछ ना कुछ करते हैं मैं उससे बात करती हो ना नंबर भी बंद कर दिया है है इस चीटा है उसकी बेहन का नंबर है क्या तेरे पास हलो संधिया मैं वंदना की बेहन बोल रही हूं तुम हमारे घार आ सकती हो कुछ अर्जन बात करनी थी बंदना बंदना देखो इसको कैसी थी और कैसी हो गई है तुम भी नहीं पैचान पारी होगी कम से कम तुम अपनी भाई से तो बात कर सकती हो मेरी बेहन की ये हालत में देख नहीं पारी हो और क्या क्या कहोगी दिदी उससे जो करना था करके भाग गया उसके कॉल उसके मैसेज़स आने का पागलों की तरफ बेट कर रही हूं मैं कैलेंडर में डेट देखती हूं तो इस इस दिन में ले थे याद आता है गड़ी में टाइम देखती हो तो इस इस टाइम पर बात की थी याद आता है मुझे कितना भूलने की कोशिश की फिर भी वही याद आता है प्लीज आपके बैर पढ़ती हूं वो कहा है मुझे बताईए अभी आपको देख रही हूं फिर भी आपको भाई याद आ रहा है इसकी लाइफ स्पोईल हो गई है और किस तरह से रो रही है तुम कुछ सुनने ही पा कर दो ना देखो तुम किसी वी बात के टेंशन मत लो चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हारी प्रॉबलम सॉल्व कर दूंगी बताओ वंधना आपका भाई एक फ्रॉड है चीटर है क्या काउंड्रल लड़कियों की जिंदगी बरबाद करने वाला रासकल है सिर्फ आपक पूरा परिवर है तुम्हें पता भी है सच क्या है मैं तुम्हें सच्चा ही बताती हूं क्या से क्या हो गया ना दीदी बहुत ही अजीब सिच्वेशन में फस हूं क्या करूं को समझ में नहीं आ रहा है कितनी महनत की है दीदी प्रिलियम्स हो गया मेंस हो गया ऑल्मोस्ट इंटरव्यू भी हो गया है, एक साल, बस एक साल की ट्रेनिंग है, वंधना, वंधना को छोड़ के नहीं जा सकता दीदी, उसे छोड़ना असान नहीं, और नहीं गोल छोड़ सकता हूं, इसके लावा मैं कोई दूसरी जॉब भी नहीं कर सकता हूं, मा कहती थी, मैं आईस बन बैलेंस नहीं कर सकता, तो अब तुमने क्या सोचा है, चला जाओंगा, वो भी उसे बिना बताए, उसे बिना बताए, क्यों जाना है, बता कर भी जा सकते हो, बता के जाओंगा, तो क्या होगा, चौविस घंटे हम फोन पे बाते करते रहेंगे, वो मुझे संडे मिलने तभी दूरी बढ़ेगे, और रिलेशन्शिप और अच्छा होगा, ज्यादा से ज्यादा क्या करेगी, गालियां देगी, लेकिन जब एक साल बाद, उसके सामने जाके, एस, अभीना आई, एस, इंट्रडक्शन दोंगा, तो एक अलग ही बात होगी, ये सुनने में तो बंदना, बंदना, आँखे खोलो, बंदना, तुमने सहर पे लिया है, क्या, बंदना, हलो, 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 राजा, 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 अगर आपने हेल्प नहीं की होती, तो आज मैं हादराबाद नहीं पहुंच पाता, अरे, दैंक्स की कोई जरुत नहीं, राजा, क्लाइमेक्स, क्लाइमेक्स क्या है, ये तो बताओ, आगे क्या होने वाला है, ये झाल झाल ऐसा कुछ हो जाएगा हमें बिल्कुल नहीं सोचा था वन्दना उटो वन्दना उटो वन्दना तुम्हें तीन महीने दिखा नहीं तो तुम्हें जान दे दी मैं तुमसे दूर गया ही काल मैं तुमसे दूर नहीं था तुमसे तीन महीने नहीं बर्दाश हुआ कितने सपने देखे थे हमारे बुढ़ापे तक की प्लैनिंग कर ली थी लेकिन ये क्या किया क्यों किया ऐसा दुमने मैं तो सप्राइज देने वाला था कि मैं आये सब ही नहूँ लेकिन तुम हम्मद आर गई ऐसे कैसे तुम हम्मद आर सकती है इतना तो मेरी माने भी नहीं रूलाया मुझा बंदना प्लीस मुझे छोड़ के वच जाओ प्लीस बंदना उठ जाओ मुझे नाराज हो तुम मुझे डाट लो लेकिन ऐसे नाराज मत रहो तुम ऐसा नहीं कर सकती तुम नहीं तो मैं नहीं वंदना मैं भी नहीं अगर तुम नहीं तो मैं जीगे क्या करूगा वंदना आखे खुलो तुमने जहर पीलिया है क्या अगर किसी को बताया तो आप दोनों को मेरी कसम है और जेंटली उसे बुलाईये अरे क्या हुआ मेरी बहु को पापा जल्डी कीजिए एम्बुलेंस को लाईये है एलो एम्बुलेंस नहीं चोड़कर क्यों चले गए थे क्यों गए थे हां चले जाओ नहीं जाओ के फिर कभी कभी छोड़के जाओ के बताओ मुझे मुझे चोड़कर जाने के लिए हिम्मत कहां से आई तुम मैं तुम चाहें कलेक्टर बनो कंड़क्टर बनो मुझे उससे क्या इत्स ओवर कहा तो इतनी छोटी सी बात के लिए सच में छोड़कर चले गए कितना टॉर्चर किया है तुमने मुझे आपी ना हो तुम्हारे बिना ये दिन कैसे बिता है तुम्हें पता है तुम्हारे हशी याद करती थी तो रोना आता था तुम्हारे बाते याद करती थी तो दुख होता था तुम्हारे बिना इतने दिन I hate you I hate you I hate you राजा पहले तो क्लाइमेक्स देखकर लगा कि ये फिल्म भी गई बंटाधार पर एक बार मुझे फिर एक नया मॉका मिलेगा अच्छी फिल्म बनाने का सूपर राजा सूपर ए मेरे सीनियर सा रहे है बेव यॉरसेफ इनके हस्बंड आप ही है क्या अहां हां कॉंग्रेट्स आप बाप बनने वाले हैं मतलब अब मुझे शादी करनी हुई अभी शादी नहीं हुई क्या आराम से उची अवाज में मत बोलिये उसने मारा तो कोई बात नहीं बाहर सुनिया तो सब मिलके मारेंगे मुझे चलिए क जी जा जी एक लड़की आपको बहुत डेस्ट अब करती थी सुना है वह बात याद करके क्या फैदा वह एपिसोड तो कब का खतम हो चुका है दरसल उस एपिसोड का डिरेक्टर में तनननननननननननन सर आप क्रेजी क्रेजी फिल्म के डारेक्टर है ना राजा कॉंग्रे झाल झाल